हेलो नमस्कार दोस्तों, Education.gyan यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं सौरभ एक बार फिर आपके साथ। दोस्तों आज हम क्लियर करने जा रहे हैं B.a 1st year hindi A का नौवां चैप्टर है, जिसका नाम है आज के अतीत से, जो कि भीष्म साहनी द्वारा लिखा गया है। काफ़ी अच्छी कहानी है ये और इसमें पढ़ के मुझे भी अच्छा लगा, इसलिए जल्दी से जल्दी इस चैप्टर कराऊंगा, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका। और हाँ, एक इम्पोर्टेंट सवाल देखे, बहुत से दोस्त फ्रेंड्स जो है ये पूछ रहे हैं कि इसका परिचय भी याद करना ज़रूरी है क्या नहीं है। तो देखिए, कई बार ऐसा होता है एग्ज़ाम में जो है पाठ के सार में से आता है, पर मोस्टली जो है परिचय में से भी निकल के आ जाता है। कभी कभार परिचय भी पूछ लेता है, इसलिए परिचय भी पढ़ना आपके लिए कंपलसरी है, ठीक है। तो इसलिए परिचय को भी पढ़िए। तो दूसरे शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है भीष्म साहनी का परिचय। आधुनिक हिंदी साहित्य में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अनेक ऐसे जाने माने जाने माने साहित्यकार हुए, जिनमें से एक भीष्म साहनी भी थे, जिन्होंने हिंदी साहित्य की कई विधाओं में अपना महत्वपूर्ण योगदान किया। आज़ादी के संग्राम की सच्चाई, देश विभाजन की पीड़ा और आज़ाद होने के लिए चुकाई जाने वाली भारी कीमत का संकेत दिया है। भीष्म साहनी उनमें सबसे पहले दर्जे के लेखक साबित होते हैं। पाकिस्तान के एक शहर है जिसका नाम है रावलपिंडी, उसमें 8 अगस्त सन 1915 में उनका जन्म हुआ। घर पर रहकर ही उन्होंने पंजाबी, हिंदी और संस्कृत संस्कृत की आरंभिक शिक्षा पाई, यानी ठीक है, घर पर रहकर ये शिक्षा उन्होंने प्राप्त की और हिंदी और अंग्रेजी स्कूल में पढ़ने गए, यानी हिंदी और अंग्रेजी उन्होंने स्कूल में पढ़ी। बड़े होकर अंग्रेजी में इन्होंने पीएचडी भी की, ठीक है, पी हट गया इसमें लगा देता हूँ, पीएचडी भी की। देश विभाजन के बाद वह बड़े भाई बलराज साहनी के पास मुंबई में रहने लगे और एक संस्था के सदस्य बन गए। वहाँ पर रह के वो एक संस्था के सदस्य बन गए। बाद में वो दिल्ली आ गए। यहाँ उन्होंने पत्रकारिता के क्षेत्र में अपनी योग्यता का प्रसार किया। विश्वविद्यालय के जरिए जाकिर, जो दिल्ली का विश्वविद्यालय है, जाकिर हुसैन कॉलेज में लंबे समय तक अंग्रेजी के प्राध्यापक भी रहे। यहाँ पे आके इन्हें टीचिंग लाइन में जॉब मिल गई और सन 1965 से लेकर लगभग ढाई वर्ष तक नई कहानियाँ नामक नई कहानी जो है इनकी वो है पत्रिका एक, उसमें इनके संपादक भी छपते रहे, ठीक है, इनके लेख उसमें छपते रहे। 1989 में उन्होंने अध्यापन के कार्यों से मुक्ति पा ली और सात वर्ष के लिए ये रूस चले गए। रूस के शहर एक मास्को नाम का, वहाँ पर रहने लगे और वहाँ जाके इन्होंने रूसी भाषा का गहन अध्ययन किया। वहाँ जाके उन्होंने रूसी लैंग्वेज सीखी तथा रूसी भाषा की अनेक पुस्तकों का पुस्तकों का अनुवाद किया। हिंदी में उन्होंने जो है कहानी, नाटक, उपन्यास, बाल साहित्य आदि लिखकर अनेक रूपों में साहित्य सेवा की है। भीष्म साहनी को उनकी साहित्य और वैचारिक ऊंचाइयों के कारण अनेक सम्मान और पुरस्कार प्राप्त हुए। इसमें मैंने लिख नहीं रहा कि कौन कौन से सम्मान इनको मिले, ठीक है, मैंने सीधा सीधा लिख दिया क्योंकि इतना टाइम नहीं है और फिर भी याद कई बार नहीं होता स्टूडेंट को कि काफ़ी सारे हैं ना, क्योंकि हर उसमें अलग अलग हैं। अब आता है पाठ का सारांश। एक चीज़ है नॉर्मल की जिसने भी पीएचडी करी है इंग्लिश में ही करी है, ठीक है, एक ही था जिसने अलग उसमें की थी। तो सन 2003 में आज के अतीत शीर्षक, ये शीर्षक है इसका, आज के अतीत से भीष्म जी की आत्मकथा प्रकाशित हुई थी। पाठ्यक्रम का यह लेख इस आत्मकथा का एक हिस्सा था। इस लेख की शुरुआत जो है मुंबई के निकट शहर है जो कि भिवांडी, उस शहर में फैले हुए हिंदू मुसलमान दंगों के कारण या फिर उन दोनों दंगों के करुण चित्रण से करते हैं, यानी कि वैसे चित्र बना के कहानी में अपने प्रकाशित करके उस तरह लिखते हैं। मुंबई में भिवांडी शहर में हिंदू मुसलमान दंगों के खिलाफ, ठीक है, पूरे नगर में दहशत फैली हुई थी, चिप्पी फैली हुई पड़ी थी। पुलिस वाले ऐसे फैले हुए थे कि भविष्य में कोई दुर्घटना ना हो। यहाँ लोगों से यहाँ लो, लोग यहाँ से वहाँ भागकर अपनी जान ना जाने कैसे कैसे बचा पा रहे होंगे, कितने लोग मर गए होंगे, यह अनुमान लगाना भी काफ़ी कठिन है, क्योंकि घरों में और बाहर बर्तन और कपड़े, बर्तन कपड़े, तोते का पिंजरा, चूल्हे के ऊपर पड़ी आधी आदि बहुत सामान बिखरा पड़ा था। ठीक है, चूल्हे के ऊपर पड़ी, यहाँ पे केतली था, केतली आया नहीं, चूल्हे के ऊपर पड़ी केतली आदि काफ़ी सामान बिखरा पड़ा था। भिवांडी दंगों के कारण जगह जगह आग सी झुलस पड़ी थी, पड़ा आ गया, पड़ी कर दीजिएगा आप, पड़ी थी। जीवन जैसे थम सा गया। यह सब देखकर लेखक को महसूस हुआ कि धर्म और जाति के नाम पर तांडव मचाने वाले अत्याचार और उनसे लोगों की चीख पुकार अब भी वह सुन पा रहे हैं। कई जगह हिंदू मुस्लिम लोगों के ताज़ा काम धंधे उदाहरण मिलते हैं। ताज़ा नहीं सादा, कई जगह हिंदू मुस्लिम लोगों के साझा काम धंधे के उदाहरण मिलते हैं, जो मिले जो धर्म की आग में सुहा हो गए, यानी धर्म की आग में सब खत्म हो गए। इसके बाद लौटे उन्होंने, इसके बाद वो लौटे दिल्ली, ठीक है, इसके बाद वो दिल्ली लौटे। उन्होंने उन यादों को एकाएक कर लिखना शुरू कर दिया। उनका ध्यान रावलपिंडी में होने वाले मौतों के ऐसे नंगे नाच की ओर चला गया और उन्होंने पेंसिल उठाई अपने और लिखना शुरू कर दिया। भीष्म जी का विचार था, विचार है कि किसी उपन्यास को लिखने के लिए भावनाओं को तूफान चाहिए, यानी उसकी भावना को तूफान होना चाहिए। और भिवांडी नगर में दंगों ने मुझ में रावलपिंडी के दंगों के अनुभव का तूफान ला दिया था, क्योंकि क्योंकि भिवांडी नगर में दंगों ने मुझ में रावलपिंडी के दंगों के अनुभव को तूफान ला दिया था, क्योंकि दोनों में क्योंकि दोनों में समानता थी। उन्हें याद आता है सरदार की बस्तियों का वह दृश्य जहाँ अनेक स्त्रियों को अपने बच्चे के लिए, अपने बचने के लिए कुएं में छलांग लगाई थी और उन सब की लाश फूल कर ऊपर आ गई थी। लाश गलत लिखा, सही कर लीजिएगा आप। लाश फूल कर कुएं में ऊपर आ गई थी। बच्चों की लाशें भी उसमें उलझी पड़ी हुई थी और उसके अंदर शामिल थी। कई सरदार पागल से होकर उन्हें देख देख कर बिखला गए, यानी बौखला गए। ठीक है, वैसे बिखला ही वर्ड है सही, बिखला पड़ते थे तो कभी कभी गुरुवाणी का पाठ पढ़ने लगते थे। भीष्म जी ऐसे भयानक दृश्य को लिखते चले गए। उनका विचार था कि उपन्यास लिखते समय यह जरूरी नहीं होता कि कोई घटना अथवा पात्र वास्तविक है या नहीं होता, कि काल्पनिक पात्र है या फिर वो वास्तविक पात्र है, और घटनाओं का स्थान आदि भी इसी चीज़ में शामिल किया जाता है। विश्वसनीय लगे, ऐसा लिखा जाए कि वो विश्वसनीय लगे, जिससे लोगों के व्यास को पकड़ने और स्थिति को अनुभव करने का मौका मिल सके। नई नई चीज़ों का आविष्कार कल्पना द्वारा ही किया जाना चाहिए, नहीं तो यह पुस्तक केवल आंकड़ों और तथ्यों का नीरस संग्रह बनकर रह जाएगा। नीरज नीरस नीरस संग्रह बनकर रह जाएगा, यानी फीका कलेक्शन बनकर रह जाएगा। इसलिए उपन्यास लिखते समय आंखों के सामने धूम जाने वाले दृश्य और मन में उठने वाले उबाल को उबाल को लिखते जाना चाहिए। इसी वास्तविक आंकड़ों की तलाश नहीं करनी चाहिए। वास्तविक आंकड़ों की तलाश ना करते हुए जो भी चीज़ दिमाग में आए उसको लिखते जाना चाहिए, ठीक है, पर वो वास्तविक लगे। इसी वास्तविक आंकड़ों की तलाश नहीं करनी चाहिए, इसीलिए वास्तविक आंकड़ों की तलाश नहीं करनी चाहिए। बाद में वे लिखते हैं कि उन्होंने उस उपन्यास में एक नत्थू नाम के सुअर मारने वाले व्यक्ति को कभी नहीं देखा था, पर उनका चित्रण बहुत अच्छा बनाया, बहुत अच्छा प्रभावशाली बना बन गया, क्योंकि वह धर्म के अंधे लोगों की मारकाट की तरह असली लग रहा था। लेखक की यह किताब छप गई और सबने इसकी प्रशंसा की। उनका प्रसिद्ध यह उनका प्रसिद्ध उपन्यास तमस है, जिसका नाम तमस है, उसकी बात हो रही है अब तक यहाँ पे। वह इसी उपन्यास पर गोविंद द्वारा बनाई गई फिल्म के विषय में बता रहे हैं कि उपन्यास छपने के लगभग दस साल बाद गोविंद ने फिल्म बनाई तो उसमें विवाद पिंडी के घरों के साथ साथ गुरुद्वारे भी फिल्म स्टूडियो के अंदर बनाया गया था। तब होगा होगा तो वैसा ही तब होगा तो वैसा ही जीता जागता लगता है, पर वहाँ वहाँ पर एक बूढ़ी महिला तो सच में ही थी, जिससे पता चलता है कि 20-21 साल के बाद भी देश के बंटवारे की कड़वाहट जिंदा थी। स्वयं लेखक स्वयं भी सरदार जी का रोल कर रहे थे। इसी प्रकार उनकी आत्मकथा भारत के अतीत का यह अंश यहीं समाप्त होता है और उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी, और सेकंड वीडियो पर आपको आई बटन मिल जाएगी। Okay, thank you friends, channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.